आप इस समय देख रहे हैं आर पार का ये जबरदस्त एडिशन, और इस समय भारत और पाकिस्तान के बीच में भी आर पार ही हो रहा है। जब होश ठिकाने आते हैं तो असर कितना जोरदार होता है ये कोई पाकिस्तान को देखकर समझे, क्योंकि आतंक की पूजा करने वाले, आतंक की इबादत करने वाले ये मुल्क अब शांति पाठ पर उतर आया है। वहां की सेना गिड़गिड़ा रही है कि बातचीत का रास्ता अपनाया जाए, युद्ध वॉर सिर्फ सॉल्यूशन नहीं है। वहां की सरकार कह रही है कि हम जंग की, हम जंग नहीं चाहते, हमसे बातचीत कोई करे। पाकिस्तान का यह हृदय परिवर्तन भारतीय वायुसेना की उस मार का है असर है जो पाकिस्तान को बहुत गहरी चोट दे के आया है। और अब अपनी नाक बचाने के लिए पाकिस्तान झूठे वीडियो जारी कर रहा है। जोधपुर में करीब तीन साल पहले भारतीय वायुसेना के एक लड़ाकू विमान जो क्रैश हुआ था उसकी तस्वीर दिखा पूरा पाकिस्तान ढोल पीट रहा है कि देखो हमने आज भारत का विमान मार गिराया। लेकिन आज हम पाकिस्तान को पूरी तरह से बेनकाब कर देंगे, क्योंकि भारत सरकार ने रुख साफ कर दिया है कि हम भी पाकिस्तान में घुसकर आतंकी मसूद अजहर को ओसामा बिन लादेन वाले अंदाज में निपटा सकते हैं। यानी संकेत साफ है, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, क्योंकि आरंभ ये प्रचंड है, इसमें किसी कोई कोई शक और शुबा नहीं होना चाहिए। जो अमन की आशा वाले हैं वो अपने घर पे बैठ जाएं।
अपने पालतू आतंकियों की जोरदार धुनाई के बाद अब बारी पाकिस्तान की कायर सेना की है, क्योंकि आतंकियों पर भारतीय वायुसेना की मार से तिलमिलाए पाकिस्तान और उसकी सेना ने झूठ की झड़ी लगा दी है। और आज हम पाकिस्तान के एक एक झूठ की पोल खोलने वाले हैं। लेकिन पहले वो खबर जिससे हर देशवासी का सीना गर्व से चौड़ा हो जाएगा। भारतीय वायुसेना ने एक पाकिस्तानी एफ सोलह विमान को मार गिराया। इस पाकिस्तानी विमान ने भारतीय सीमा में घुसने का दुस्साहस किया था। बॉर्डर पर भी भारतीय सेना बौखलाए पाकिस्तान का पुख्ता इलाज कर रही है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी भारत पाकिस्तान की पोल खोल रहा है।
भारत द्वारा जैश ए मोहम्मद के प्रशिक्षण शिविर पर किया गया प्रहार भारत के आतंकवाद से लड़ने की प्रतिबद्धता का प्रमाण है। हमले के ठिकाने का चयन इस बात को ध्यान में रखकर किया गया था कि किसी भी तरह से आम जनता को कोई हानि न पहुंचे।
The Pakistan Air Force was detected and the Indian Air Force responded instantly. In that aerial engagement, one Pakistan Air Force fighter aircraft was shot down by a MiG-21 Bison of the Indian Air Force.
United States की नेवल सील एबटाबाद से ओसामा बिन लादेन को ले गई, तो क्या हम नहीं कर सकते? ये केवल कल्पना होती थी, इच्छा होती थी, एक फ्रस्ट्रेशन था, निराशा थी। आज तो वो भी संभव है।
The meeting lauded the action taken by the Indian Air Force against the terrorist camp on 26 February 2019 and praised our armed forces for their valor and their bravery.
अब आपको पाकिस्तान का झूठ दिखाते हैं। आज झूठे पाकिस्तान ने दावा किया कि उसने अपनी सीमा में भारत का एक मिग लड़ाकू विमान मार गिराया। इस झूठ के साथ पाकिस्तान की सेना ने प्लेन क्रैश की फर्जी तस्वीर भी जारी कर दी। लेकिन इसी तस्वीर ने पाकिस्तानियों के झूठ की पोल खोल दी, क्योंकि यह तस्वीर 2016 में जोधपुर में ट्रेनिंग के दौरान क्रैश हुए मिग विमान की निकली। बड़ा मुद्दा है कि आखिर आतंकियों पर भारत की कार्रवाई का जवाब पाकिस्तान की सेना क्यों दे रही है? क्या इससे यह साबित नहीं हो जाता कि पाकिस्तान की सेना का हाथ पूरी तरह आतंकियों के साथ है? लेकिन पिछले दो दिन की कार्रवाई ने भारत का इरादा भी पूरी दुनिया में साफ कर दिया है कि आतंक के खिलाफ इस बार वार जोरदार होगा। तो आज इसी पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं।
तो आप इस समय आर पार देख रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान के घुटने टेकने का विश्लेषण सुनिए। पाकिस्तानी सेना और इमरान खान की बातचीत की पेशकश। सर्जिकल स्ट्राइक पार्ट टू के बाद बैकफुट पर लगातार पाकिस्तान है। अपनी नाकामी छुपाने के लिए झूठ पर उतरा पाकिस्तान। प्लेन क्रैश के पुराने वीडियो को अपनी सेना की खूब जमकर तारीफ करी, पता लगा वो पुराना वीडियो था। भारत के डर से पाकिस्तान बोला हम जंग नहीं चाहते, हम बातचीत चाहते हैं। आतंक के खिलाफ भारत को है पूरी दुनिया का समर्थन। जो ग्लोबल सिचुएशन है वो हमारे पक्ष में आज खड़ी है। आतंकियों की मौत का बदला लेने पाक सेना मैदान में उतरी। पाकिस्तान ने खुद साफ कर दिया कि वो आतंकियों के साथ है। यानी कल हमने आतंकी कैंप पे अटैक करा, हमारा हमला सिविलियंस पे नहीं था, पाकिस्तान आर्मी पे नहीं था, हमारा अटैक आतंकियों पे था। हम गए, हमने पांच कैंप्स को ध्वस्त करा, 300 से ज्यादा आतंकी मारे और वापस आ गए। हम और भी बहुत कुछ कर सकते थे, लेकिन पाकिस्तान ने आज साफ कर दिया कि उनका हाथ आतंकियों के साथ है। और मेरे साथ इस चर्चा में आज कई मेजर जनरल और कई सिक्योरिटी एक्सपर्ट जुड़ेंगे। मेरे साथ गौरव भाटिया है, बीजेपी के स्पोक्स पर्सन। मेरे साथ इस चर्चा में निर्दोष त्यागी हैं, पूर्व एयर मार्शल हैं, उनका स्वागत है। मेजर जनरल एजीबी जैनी है, रक्षा विशेषज्ञ जाने माने। कर्नल दानवीर हैं, रक्षा विशेषज्ञ और स्ट्रैटेजिकली बहुत पकड़ रखते हैं। अभिजीत भट्टाचार्य हैं, इस देश के जाने माने गायक, क्योंकि पूरे देश को एक होने की जरूरत है। पल्लवी शर्मा मेरे साथ जुड़ रही हैं, जो कि कांग्रेस पार्टी की प्रवक्ता हैं, उनका भी स्वागत है। मैं इस चर्चा को आगे बढ़ाता हूं, लेकिन आज हम जैनी साहब जहां खड़े हैं वहां से आरंभ ये प्रचंड है कह सकते हैं।
हाँ, ये कह सकते हैं अमीश, ये जो परिवर्तन की आप बात कर रहे हो, ये परिवर्तन एक बिल्कुल दिखावा है। ये परिवर्तन आज पहली बार नहीं हुआ है, सत्तर साल से कम से कम नहीं तो सात बार हो चुका है। आज परिवर्तन जब मार खा के पाकिस्तान बोलता है आओ हम बात करेंगे, हम तो टेररिज्म पे भी बात करेंगे, तो क्या हमने पहले बात नहीं करी? मुशर्रफ को हमने आगरा बुलाया, क्या हुआ? हमारा पार्लियामेंट ठोका, हमारी सीट ऑफ डेमोक्रेसी को अटैक किया उन्होंने। उसके बाद में हमारे वाजपेयी जी बस लेके गए लाहौर, क्या किया उन्होंने? कारगिल ठोका। उसके बाद में मोदी जी खुद गए, शॉल लेके गए, जफ्फी डाली वहां पे पाकिस्तान में। क्या हुआ? पठानकोट, उरी, बारामूला, सोपोर।
पर आज पर आज आज इमरान खान कह रहे हैं मैं बातचीत करना चाहता हूं।
तो ना, तो यही मैं कहना चाहता, यही मैं कहना चाहता हूं।
किस बात की बातचीत करना चाहता है इमरान खान?
ये दिखा, ये आप सुनो, सुनिए, सुनिए, हाँ
जब आपने और हमारे यहां पर जो लोग बातचीत के पक्षधर हैं उनको एक सेकंड सर, उनको मैं मैसेज देना चाहता हूं।
तो सुन,
बातचीत सत्तर सालों से तो हम बातचीत ही करते हुए आए हैं।
बिल्कुल यही मैं कह रहा हूं, यही मैं कह रहा हूं,
इकहत्तर के बाद पहली बार हमने एयर स्ट्राइक करी, सत्तर सालों से तुमने बातचीत ही करी है, बातचीत का नतीजा क्या हुआ?
तो यही मैं कह रहा हूं,
छब्बीस ग्यारह हुआ, हम बातचीत करने में लगे थे, हम बातचीत करने में लगे थे।
यही मैं कह रहा हूं।
उन्हीं के बाद हमने पहली सर्जिकल स्ट्राइक करी, उससे पहले हमारे पर हमारे पर कई आतंकी हमले हुए, हम बातचीत करने में लगे थे।
अगर हम
अरे वो तो चाहते हैं बातचीत ही करते रहे और वो बातचीत में हमारा खेल खत्म कर दे।
हमेशा, बिल्कुल बिल्कुल हमेशा अगर हम इस ट्रैप में फंसे, इस शिकंजे में फंसे, हमें अफसोस है कि we will be back to situation normal.
जी
देखिए, बोलते हैं सक्सेस क्या होता है? सक्सेस वो होता है जब आपकी अपॉर्चुनिटी आए उसको पकड़ लो, उस अपॉर्चुनिटी को जाने मत दो। इस समय हमारे सामने प्लेट में जहर है, चटा दो दुश्मन को इस समय जहर, वो मत छोड़ो ये वाला अपॉर्चुनिटी, ये अपॉर्चुनिटी दोबारा नहीं मिलेगी, इतना गर्म माहौल दोबारा नहीं मिलेगा। आपने बॉर्डर पे जो हमारे लोग हैं उनका जज्बा देखा होगा, राजपथ पे जाओ, इंडिया गेट से लेके और, और पूरे राष्ट्रपति भवन तक जज्बे का ही जज्बा दिखेगा आपको।
जी जी
तो ये इसका इस्तेमाल करे सरकार और इसका इस्तेमाल करे हमारा देश, और आज सबक सिखा के रहो।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। मैं मैं सीधा रुख करता हूं गौरव भाटिया, आप सरकार में हैं, इस समय स्थिति नाजुक है, हम सब जानते हैं, लेकिन पाकिस्तान बहुत कुछ कह रहा है। इमरान खान कह रहे हैं कि मैं बातचीत भी करना चाहता हूं, हमारा एक पायलट इस समय पाकिस्तान के कब्जे में भी है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन कल हमने जो आतंकी कैंप पर एयर स्ट्राइक्स करी है, सन इकहत्तर के बाद, इंदिरा गांधी के बाद, इंदिरा गांधी के शासन के बाद ये नरेंद्र मोदी के शासन ने जो एयर स्ट्राइक्स करी हैं, इसका एक इंपैक्ट हमें देखने को मिला है। एक खलबली है, लेकिन हम कहां जा रहे हैं, देश इस समय यह भी जानना चाहता है।
देखिए अमीश जी, कल जो हमारी वीर वायुसेना है उसने एक करारा थप्पड़ पाकिस्तान को मारा और उसकी गूंज से ही पाकिस्तान बहरा हो गया। और मैं ये बात क्यों कहता हूं अमीश जी, बहुत बड़ा संदेश दिया हमने पाकिस्तान को कि अगर तुम आतंकवादी गतिविधियों को बढ़ावा दोगे भारत में तो ये भारत तुम्हें तुम्हारी ही धरती में घुस के ठोकेगा। देश को यह भी विश्वास हो गया कि जहां एक तरफ हमारी वायुसेना और आर्म्ड फोर्सेस हैं जो बहुत वीर है।
लेकिन हमारा पायलट भी चला गया, गौरव गौरव भाटिया, हमारा एक पायलट भी उनके कब्जे में चला गया।
मैं आऊंगा, मैं आऊंगा, उस पर भी आऊंगा, लेकिन अभी एक मिनट में अपनी बात पूरी कर लूं।
जी।
एक बहुत बड़ा मैसेज ये भी गया अमीश जी कि इस देश की कमान एक मजबूत प्रधानमंत्री पे है और जैसे पूरा देश विश्वास करता है हमारी सेना पे, प्रधानमंत्री जी ने भी ये कहा था कि हमने सेना को अब खुली छूट दे दी है। दूसरी बात, बड़ी उपलब्धि इसलिए भी थी कि हमारे जितने फाइटर पायलट्स थे वो लौट आए, हमें कोई हानि नहीं हुई थी।
बिल्कुल आपकी बात सही है सर, हमारा ऑपरेशन हाईली सक्सेसफुल था और इसका गर्व है हमें।
और इमरान खान को आज भी मैं सुन रहा था, इमरान खान, इमरान,
हमारे हमारे देश का ऑपरेशन हाईली सक्सेसफुल था, इसका गर्व है। आज एक पायलट उनके कब्जे में भी चला गया है। हालांकि आज इतिहास में पहली बार, और मैं कहना चाहता हूं ऑन रिकॉर्ड, एफ सिक्सटीन को मिग ने उड़ाया है।
मैं उस पर भी आऊंगा,
यह होता नहीं है। यह शॉट शॉट डाउन, बड़ा शॉट डाउन था जो आज हमने करा है। एक्चुअली इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन अरुण जेटली ने बोला अमेरिका ने एबटाबाद में जैसा ऑपरेशन कर सकता है, ओसामा बिन लादेन को पकड़ सकता है, तो हम भी उसी तरह का ऑपरेशन करने में सक्षम है।
मैं मैं अमीश जी आऊंगा उस पर भी।
Message was very loud and clear. लेकिन उसी बीच हमारा एक पायलट पकड़ा जाता है।
अब मैं आज की बात आता हूं, बिल्कुल आज
The nation stands with that pilot.
एक मिनट। देखिए, मैं क्योंकि राष्ट्र, क्योंकि मैं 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 प्रवक्ता हूं भारतीय जनता पार्टी का और मेरी भी एक जिम्मेदारी है। आज विदेश मंत्रालय ने स्पष्ट किया है अमीश जी कि हमारा एक वीर जो पायलट है वो मिसिंग इन एक्शन है। इसके बाद जब तक कि आधिकारिक तौर पे विदेश मंत्रालय या रक्षा मंत्रालय कुछ ना कह दे, टिप्पणी करना उचित नहीं होगा। लेकिन एक बात जरूर कहूंगा कि हमारे देश की सेना और सरकार जो ताकत हमारे पास है वो पूरी लगा देगी कि हमारा ये जो वीर पायलट है ये भारत वापस आए और ठीक ठाक आए, ये मैं जरूर कह सकता हूं।
जी।
अब मैं मोटी बात पे आता हूं। आज के दिन में ही देखिए, एक इमरान खान जो पहले हताश थे और निराश थे कुछ दिन पहले, आज वो डरे हुए भी हैं।
जी जी जी
और वो डरे इसलिए हुए हैं कि सुषमा स्वराज जी ने आज एक स्टेटमेंट इश्यू किया जिसमें भारत, रूस और चीन जॉइंट स्टेटमेंट देता है कि हम आतंकवाद की इस लड़ाई में भारत के साथ खड़े हैं।
ठीक है जी। मैं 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 गौरव गौरव पल्लवी मेरे साथ कांग्रेस की प्रवक्ता जुड़ गई है।
चीन परस्पर हमेशा पाकिस्तान के साथ रहता था, लेकिन आज वो भारत के साथ आए।
मैं मैं त्यागी साहब के पास भी जाऊंगा, मैं निर्दोष त्यागी साहब के पास भी जाऊंगा जो कि पूर्व एयर मार्शल हैं और मेरे साथ काफी देर से जुड़े हुए हैं, कर्नल दानवीर भी हैं। पल्लवी, आ, क्या आपको लगता है सन इकहत्तर के बाद जो मोदी सरकार ने एक्शन लिया उस एक्शन में दम है, इसीलिए आज इमरान खान बातचीत की पेशकश कर रहे हैं?
देखिए अमीश जी, पहले तो आज दिन है गुणगान करने का हमारे वीर सैनिकों का, सबसे प्रथम बात है। आज ना मोदी सरकार की बात होनी चाहिए, ना भाजपा की, ना कांग्रेस ने 1970 या इकहत्तर में क्या किया उसकी कोई बात नहीं होनी चाहिए।
तो उन्नीस सौ इकहत्तर में जब इंदिरा गांधी ने करा था तो इंदिरा गांधी की बात होती थी ना, तो आज अगर 2019 में नरेंद्र मोदी ने करा तो उनकी बात भी होगी।
आज एक मिनट, एक मिनट अमीश जी, एक मिनट अमीश जी, मुझे पता है आप राजनीति में बहुत रुचि रखते हैं, लेकिन आज का दिन राजनीतिक बात, राजनीतिक बात करने का नहीं है।
जी जी, आप अपनी बात को रखिए, मैं राजनीति की बात ही नहीं कर रहा, आप अपनी बात को रखिए।
हाँ जी, मैं अपनी बात रख रही हूँ, आप मुझे समय दीजिए, बीच में ना टोकिएगा।
आप पॉलिटिकल पार्टी के प्रवक्ता हैं, मुझे कह रही है आप राजनीति में रुचि रखते हैं, कमाल की बात है।
देखिए, बस यही, बस यही अफसोस है अमीश जी कि मैं एक पॉलिटिकल पार्टी की प्रवक्ता होते हुए भी आज देश को सर्वप्रथम रखते हुए देश की बात कर रही हूं, हमारे देश के वीर सैनिकों की बात कर रही हूं।
तो नरेंद्र मोदी इस देश के नहीं है क्या? तो नरेंद्र मोदी इस देश के नहीं है, इस देश के प्रधानमंत्री है, वो लीड कर रहे हैं इस समय कंट्री को, आर्म फोर्सेस उनको फॉलो कर रही है।
बस यही फर्क, यही, यही फर्क है। देखिए, अगर आप चीखेंगे, आप जानते हैं मैं भी चीख सकती हूँ, लेकिन आज मैं वो नहीं करना चाहती।
चीखेंगे नहीं, चीखेंगे नहीं, चीखेंगे नहीं, मैं बात बोल रहा हूं। Okay, you make your point.
आज मुझे लगता है धैर्य से काम ले, धैर्य से काम ले।
धैर्य पूरा मैडम, सत्तर साल इस देश ने धैर्य ही रखा है, सत्तर साल इस देश ने धैर्य ही रखा है।
आप मोदी जी का, मोदी,
धैर्य की, धैर्य की इबादत करते करते, पूजा करते करते हम इस स्थिति में पहुंच गए। छब्बीस ग्यारह के बाद भी इस देश में धैर्य था जब तीन सौ लोगों को मारा गया था। छब्बीस ग्यारह के बाद भी इस देश में धैर्य ही था, उरी के बाद भी धैर्य ही था,
कारगिल के बाद भी धैर्य।
अब सुनिए, अब समय दीजिए, ये
नगरोटा के बाद भी धैर्य ही था, कारगिल के बाद भी धैर्य ही था। धैर्य, धैर्य, धैर्य लेना, धैर्य रखना मेरे देश की जिम्मेदारी नहीं है।
सुनिए
मैं ये बात कहना चाहता हूं, जो लोग धैर्य की आज बात करते हैं, धैर्य सत्तर साल इस देश ने देखा है। सत्तर साल बाद एक ऐसा मौका आया है कि हम जवाब दें।
अमीश जी, सत्तर साल आप देश को गुमराह कर रहे हैं, इसीलिए मैंने शुरू में कहा आपको राजनीति में रुचि है। आप सुनिए मेरी बात, सत्तर साल की क्या बात करते हैं आप? 1965 का वॉर भूल गए, 47 का भूल गए, 71 का भूल गए। सत्तर साल में आप पहली बार आज हमारे सैनिकों को श्रेय दे रहे हैं। आप हमारे सैनिकों को इतना कम दर्जे पे रख रहे हैं।
आप क्या बात कर रही है मैडम?
आप कह रहे हैं सत्तर साल बाद हमारे सैनिक आज जागे हैं, आप ये कह रहे हैं।
आप नहीं मैडम, हमने, मैंने ये ना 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 पल्लवी, पल्लवी शर्मा, पल्लवी शर्मा, आप गलत बात बोल रही हैं।
आप मोदी जी का गुणगान कर रहे हैं, मैं देश के सैनिकों का गुणगान कर रही हूं।
नहीं नहीं नहीं, देखिए हमसे नहीं नहीं, पल्ल, पल्लवी, पल्लवी इकहत्तर में इंदिरा गांधी ने जो करा उसके बाद हमने पहली बार ऐसा देखा।
आज कांग्रेस पार्टी देश के सैनिकों के साथ खड़ी है। अमीश जी, मुझे लगता है, मुझे लगता है
हमने एयर स्ट्राइक्स कब करी इकहत्तर के बाद, बताइए ऑन रिकॉर्ड। आप इकहत्तर के बाद एयर स्ट्राइक्स हमने कब करी बताइए देश को,
तो देखिए, ये आप, आपकी बात, आपका सवाल ही आपका जवाब है। अगर आज दूसरी बार हुई है, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, आज मौका नहीं है कि इतनी जोर से बात हो और राजनीति इतनी फूट फूट के हो, क्योंकि आज सैनिकों की बात है, आज सैनिकों की बात है।
बताइए कब करी? इकहत्तर के बाद कब करी? कारगिल में करी? कारगिल के टाइम भी हमने एलओसी क्रॉस नहीं करी। क्यों नहीं मौका? क्यों नहीं मौका है? देश के अंदर, देश के अंदर गुस्सा है।
बिल्कुल देश के अंदर गुस्सा है, देश के अंदर आक्रोश है, लेकिन हमें गर्व भी है हमारे सैनिकों ने कल उसका कैसे मुंह तोड़ जवाब दिया।
तो किसने बोला गर्व नहीं है?
तो तो इतना चीख क्यों रहे हैं, इतना चीख के राजनीति क्यों कर, बिल्कुल नहीं मांगे।
किसने बोला गर्व नहीं है? सर्जिकल स्ट्राइक के प्रूफ तो आप ही लोग मान रहे थे, सर्जिकल स्ट्राइक के प्रूफ तो आप ही लोगों ने मांगे।
फिर आप झूठ बोल रहे हैं, फिर आप गंदी राजनीति कर रहे हैं, आप गंदी राजनीति कर रहे हैं।
क्यों संजय निरुपम ने किसने बोला? संजय निरुपम ने किस, किसने बोला था?
संजय निरुपम हो,
सर्जिकल स्ट्राइक के प्रूफ आपने मांगे, सर सेना चीफ को गड़ी का गुंडा आपने बोला, सब कुछ आपने बोला।
संजय निरुपम हो या कांग्रेस पार्टी, एक काम कीजिए, आप बोल लीजिए, आप बोल लीजिए।
आप कांग्रेस पार्टी की बात कर रही है क्या?
लीजिए, आप बोल लीजिए फिर मैं जवाब दूँगी।
क्या क्या संजय निरुपम कांग्रेस पार्टी में? एक second, hold on hold on hold on, मैं बोलूँगा मैडम, मेरा शो है, मैं बोलूँगा।
आप बोल लीजिए, आप बोल लीजिए, आप अपनी राजनीतिक गंदी कर लीजिए फिर मैं जवाब दूँगी।
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड मैडम, मैं को आपसे सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है, कौन सी राजनीति कौन करता है।
ये सर्टिफिकेट नहीं है, जनता देख रही है, जनता देख रही है।
कर्नल दानवीर, कर्नल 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 का एक जनता जनता ने तो सब देखा है, जनता ने सब देखा है।
बिल्कुल बिल्कुल, जिस सरकार को आपको सवाल पूछना चाहिए था उनके बीच में आपने एक बार नहीं टोका।
जन, जनता ने जनता ने संजय निरुपम को भी देखा है, जनता ने कांग्रेस के नेता संदीप दीक्षित को भी देखा है, जनता आपको भी देख रही है।
अब मैं बोलने लगी हूं, मैं तो विपक्ष से हूं, आप बार बार मुझे बीच में टोक रहे हैं, आप बार बार मुझे बीच में टोक रहे हैं।
एक second madam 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 madam, लड़ाई पाकिस्तान से है, लड़ाई पाकिस्तान से है, कृपया करके थोड़ा।
बिल्कुल बिल्कुल, तो आप क्यों 1970 और 70 साल में क्या नहीं हुआ उसका रोना आप क्यों रो रहे हैं जब लड़ाई पाकिस्तान से है? मैं भी तो वही कह रही हूं, आज देश एकजुट है, आज वक्त नहीं है कि भाजपा की बात हो, कांग्रेस की बात हो या किसी और पार्टी ने इस देश में क्या किया उसकी बात को।
तो किसी ने बात ही नहीं करी, किसी ने भाजपा और कांग्रेस की बात ही नहीं करी।
अच्छा, आप चीख चीख के बोल लीजिए, 70 साल का रोना रो लीजिए, आप 70 साल का रोना रो लीजिए और फिर आप कहिए राजनीति नहीं की मैंने।
मैंने तो मैंने तो उरी की भी बात करी, मैंने तो नगरोटा की भी बात करी, मैंने छब्बीस ग्यारह की भी बात करी। एक सेकंड, चुप रहिए अब आप, चुप रहिए आप, यहां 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 पे नंबर मत बढ़ाइए, रुकिए अब आप।
अगर आप 26/11 की बात कर रहे हैं, आप पार्लियामेंट की बात क्यों नहीं कर रहे?
नहीं नहीं, रुकिए रुकिए रुकिए।
आप पार्लियामेंट की बात क्यों नहीं कर रहे?
मैंने पार्लियामेंट अटैक की भी बात करी, शायद आप नहीं आई थी तब तक, चुप रहिए अब आप।
छब्बीस ग्यारह छब्बीस ग्यारह आप बोल रही हैं, आप बोल रहे हैं, पार्लियामेंट की बात क्यों नहीं कर रहे?
छब्बीस, मैंने तो नगरोटा की भी बात करी, नगर, मैंने तो एक सेकंड, मैंने तो कारगिल की भी बात करी, मैंने तो अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार की भी बात करी, आपको वो सब सुनाई नहीं दिया।
आज मेरे चुप रहने का वक्त नहीं है, आज आप जैसे पत्रकारों का चुप रहने का वक्त है जो आज भी देश को भाजपा और कांग्रेस और 70 साल में बांट रहे हैं।
एक सेकंड रुकिए, एक सेकंड रुकिए। कर्नल दानवीर, बिल्कुल बिल्कुल मैडम मैडम मैडम, आप आपके कहने से हम चुप नहीं होंगे, इस देश के लिए काम करते रहे और करते रहेंगे।
आज देश एकजुट है और हमें गर्व है कि देश एकजुट रहे, देश एकजुट रहे, हमें उस पर गर्व है।
बिल्कुल। एक second, Pallavi Pallavi Pallavi, don't don't cross your limit now.
आप देश को मत तोड़िए, आप देश को मत तोड़िए।
Pallavi Sharma, don't cross your limit. Okay okay, colonel Danveer, colonel Danveer क्या आप कर्नल दानवीर, हम पत्रकार भी चुप बैठ जाएं, आप भी चुप बैठ जाएं, नेताओं को पूरा मौका मिला जाए बोलने का।
देखिए, बड़े दुख की बात है कि आज आ, के दिन आ, अभी हमने शाम को मैं किसी चैनल पे था तो वहाँ पे ऑपोजिशन पार्टीज का कोई जॉइंट स्टेटमेंट निकला कि आ, हमसे सलाह नहीं मांगी गई। तो मेरे को बड़ा दुख लगा कि इस मौके पर जब मिलिट्री टू मिलिट्री कॉन्फ्रंटेशन की कगार पर हिंदुस्तान और पाकिस्तान खड़े हैं, तब आप अपनी सलाह देने के लिए वहां पे पहुंच गए। अरे भाई, अभी तो नरेंद्र मोदी सलाह मांग रहे हैं सेनाओं से कि हमें क्या करना चाहिए, because professional professional advice जो है इस सिचुएशन में सेना देगी। अगर आप बीमार होंगे तो आपको एडवाइस डॉक्टर देगा या कोई भी आके आपको एडवाइस दे जाएगा। तो अभी सिचुएशन ये बड़ी गंभीर है, हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक दूसरे के आमने सामने खड़े हैं और प्रोफेशनल एडवाइस मांगी जा रही है। तो ये जो राजनीति की बात है, ये मैं शर्मा मैडम की तरफ मैं इशारा नहीं कर रहा हूं, लेकिन उन नेताओं की तरफ कर रहा हूं जिन्होंने एक छोटापन दिखाया है इस मौके पर, जबकि साथ खड़े होना चाहिए। उन्होंने अपना एक जॉइंट स्टेटमेंट निकाल के वो अपने अपनी और एक नई कहानी रची और, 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 और कई, और मेरे को बड़ा दुख है
अब जवाब देने दीजिएगा, अब ये राजनीतिक वो है, जवाब देने
मैडम वो तो
कि कई
दीजिएगा।
वो तो डिफेंस एक्सपर्ट है,
कई कई आ,
लेकिन इल्जाम लगा रहे हैं तो जवाब देने का मौका
सिक्योरिटी एक्सपर्ट है, एक सेकंड
और और मैं
मिलना चाहिए। आप क्यों घबरा रहे हैं?
उनको बोलने देंगी नहीं। आप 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 एक सेकंड, आप ही बोलिए इस कार्यक्रम के अंदर, आप बीच में नहीं बोलेंगी, पहले उनकी
और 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 अमी अमीश भाई ए ए
नहीं, मैं कुछ बीच में
एक सेकंड उनको बात सुनने
ए अमीश
नहीं बोल रही, मैं
दीजिए।
भाई एक
बीच में नहीं बोल रही, मेरे
पल्लवी शर्मा,
एक ए,
हाथ उठाया है।
This is our number one debate of news channels. So please maintain decorum.
Amish भाई Amish भाई
Otherwise, otherwise don't join this debate.
अमीश जी, आप
Hold on, hold
Amish भाई
पहले डेकोरम बनाएं और फिर ये अपने गेस्ट से उम्मीद करें।
on. Okay, please, please. Okay. एक सेकेंड, एक सेकेंड.
आप क्यों इतने बौखलाए हैं आज?
Let Colonel Dan, Mister Dan
madam allow me, madam allow me, let me complete.
Sir, I am not interrupting, please continue.
देखिए, तो ये सिचुएशन दोनों मुल्कों के बीच में है और इस समय इस प्रकार की पॉलिटिकल बात करना बिल्कुल ओछापना है, घटियापना है। जिस प्रकार का हमने ये जॉइंट स्टेटमेंट देखा, एज ए एक्स सोल्जर मैं बहुत आहत हुआ। मेरे को लगा कि मेरा सारा मुल्क जो है मेरे साथ नहीं खड़ा।
sir जी, आहत तो तब भी हुआ जब कुछ लोग कहते हैं कि बातचीत कर लेनी चाहिए। जनाब, कब कब बातचीत करें हम?
और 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 और, और इसमें बड़े दुख की बात है,
कारगिल के बाद हम बातचीत करें, कारगिल से पहले हम बातचीत करें, पार्लियामेंट अटैक के बाद हम बातचीत करें,
जो पीसनिक्स हैं, जो पीसनिक्स हैं इस देश में, जो मशहूर नाम है और जर्नलिस्ट हैं और टेलीविजन जर्नलिस्ट हैं जो पीसनिक्स हैं, वो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि इमरान खान का स्टेटमेंट स्टेटमेंट लाइक है।
छब्बीस ग्यारह के बाद हम बातचीत करें।
कोई कह रहा है कि हमें we should exercise control, restrain, इस प्रकार की बेकार की बातें हो रही।
We should exercise control and restraint. What about Pakistan? क्या वो कंट्रोल और रिस्ट्रेन करते हैं जब उन्होंने पुलवामा में चालीस जवानों को शहीद कर दिया था, निहत्थे जवानों पर हमला किया था?
इस
तो जो लोग जो लोग कहते हैं बातचीत होनी चाहिए, जो कहते हैं कि हमारा एक पायलट अगर अगर एक पायलट पर हमारे कुछ अप्रिय हो गया है तो हमें रुक जाना चाहिए, रुकिए, हम जंग में हैं, ये वॉर जोन है और इस वॉर जोन के अंदर जवाब वैसे ही मिलेगा जैसे मिला है, चाहे वो चाहे वो इकहत्तर में इंदिरा गांधी ने दिया हो या सर्जिकल स्ट्राइक में नरेंद्र दामोदर दास मोदी ने दिया हो या एयर स्ट्राइक्स में हमारी वायुसेना ने दिया हो पॉलिटिकल विल के साथ, जो बड़ा जरूरी है।
अमीश भाई, आपके चैनल पे, आपके चैनल पे अमीश भाई।
Abhijit, Abhijit, as a citizen of India tonight, what is your view? First time I am coming to you, what is your view?
Devgan साहब, मैं जनरल जैनी साहब की बात से बहुत प्रभावित हूं और आप लोग एक चीज समझिए, यह बिल्कुल साफ है कि हमारी लड़ाई आर्मी टू आर्मी नहीं है, वहां की आर्मी टेररिस्ट है, वो लोग टेररिस्ट हैं, उनका उनका लड़ाई बिल्कुल अलग तरह का है। अब ये देखिए कि इन टेररिस्ट लोग तो आज तक बने कैसे, कहां से शुरू हुआ, हमने तो उनको अंदर कर दिया। मैं तो बोलता हूं उनको अंदर नहीं करना चाहिए। अगर उसामा को पकड़ने के लिए पाकिस्तान तक आए हैं, हमको तो वहां तक जाने की जरूरत नहीं है, हमारे देश में ही वो लोग पनप रहे हैं। कश्मीरी में जो हुर्रियत है या आजकल जो जो सीएम थी वो पाकिस्तान के गुणगान कर रही है और नेता लोग पाकिस्तान के बारे में बात करते रहते हैं। आप निकलिए, आप सोशल मीडिया में देखिए कैसे छुप छुप के हम लोगों को गाली दिया जाता है। तो हमारी लड़ाई तो जिहादियों के साथ है, ये आर्मी तो जिहादी है, तो इनके साथ हम आर्मी जैसा व्यवहार क्यों करें? इनको घर से निकाल निकाल के सड़क पे गोली से उड़ा दीजिए, कोई जेल वेल मत दीजिए, इनको सिक्योरिटी मत दीजिए। हमारा, मैं देश की सब जनता से कहना चाहूंगा कि स्टॉप पेइंग इनकम टैक्स। जो इनके लिए काम में जा रहा है। हमारा हार्ड एंड मनी टैक्स में जाता है, इन सबको सिक्योरिटी क्यों देंगे?
तो वो तो मौजूदा सरकार ने हुर्रियत का सारा कुछ वापस ले लिया।
सिर्फ हुर्रियत की बात नहीं कर रहा हूं मैं, उन नेताओं की बात कर रहा हूं जो लोग सर्जिकल, जो सर्जिकल स्ट्राइक के बारे में
पहली बार पहली बार यह भी हुआ, लेकिन देर से हुआ, लेकिन दुरुस्त हुआ,
बहुत देर बहुत देर से हुआ।
बात करते हैं, जो सेना की बात करते हैं, सेना के अगेंस्ट बात करते हैं, सबकी सिक्योरिटी हटाइए।
बहुत देर से हुआ लेकिन दुरुस्त हुआ। मैं बिल्कुल आऊंगा आपके पास। अम, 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 जी जी, निर्दोष त्यागी है, निर्दोष त्यागी, हम पॉलिटिकल वॉरफेयर तो देख ही रहे हैं जिस तरह की सिचुएशन है, लेकिन एक मैच्योर स्टेटमेंट हमने देखा तमाम पॉलिटिकल पार्टी से एक टाइम पर कि हाँ, इस घड़ी में हम देश के साथ खड़े हैं, सेना के साथ खड़े हैं, सरकार के साथ खड़े हैं, लेकिन स्टूडियोज में जो कुछ होता है वो मुझे किसी को बताने की आवश्यकता नहीं है। The message we give, Pakistan का मीडिया वही सब बाइट्स को उठाता है और प्ले करता है। कैसे इंडिया आपस में बंटने की कोशिश कर रहा है। क्विकली निर्दोष त्यागी,
जी हाँ, आपकी बड़ी जोश भरी और गर्म डिबेट हो रही है, शायद मेरी आवाज़ दबके रह जाएगी, पर uh, मैं ये कहना चाहूँगा कि yes, my point is that ये जो प्रोफेशनल पॉइंट ये है कि जो uh, कल uh, वायुसेना ने कार्रवाई करी, वो कार्रवाई जिन अस्त्रों के साथ करी वो हमारे पास काफ़ी टाइम से थे, पर उनका उपयोग नहीं हुआ था।
please make your point sir.
एक पॉलिटिकल विल थी और जिससे कि डायरेक्शन मिला कि इसका इस्तेमाल करो और कर दिया। और आगे भी जब भी ज़रूरत पड़ेगी तो वायुसेना में ये सक्षमता है कि वो दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दे। तो इसमें एक ही चीज़ जो मिसिंग थी वो थी पॉलिटिकल विल, और वो अब इस समय है। और ये मैसेज बड़े क्लियरली पाकिस्तान को पहुंच चुका है और मुझे पूरी उम्मीद है कि पाकिस्तान जो है वो रिस्ट्रेंट कायम करेगा और वो वार्ता की कोशिश करेगा।
जी, पाकिस्तान तो वार्ता की कोशिश कर भी रहा है। मैं आपसे एक स्ट्रैटेजिक पॉइंट समझना चाहता हूं आज, क्योंकि पाकिस्तान के लड़ाकू विमान भारत के अंदर उन्होंने मिलिट्री एसेट्स को टारगेट करने की कोशिश की, जो एमईए का बयान है, लेकिन हमने, हमारे मिग ने एफ सिक्सटीन विमान को मार गिराया, लेकिन इसी बीच हमारा एक विमान उनका, उनकी तरफ चला गया या फिर पायलट उनकी तरफ चला गया, जिसकी अभी पुख्ता जानकारी नहीं मिल पाई है। उस पर आप क्या टिप्पणी करना चाहते हैं, जो आज पाकिस्तान ने एक, एक एडवेंचर करने की कोशिश करी?
ऐसा हो सकता है। जी हाँ, पाकिस्तान ने जो एडवेंचर करने की कोशिश करी वो कोई ऑल आउट अटैक नहीं था। उन्होंने अपने अपनी अपने लोगों को दिखाने के लिए कुछ टारगेट चूज़ किए और सुबह के टाइम उनका स्टेटमेंट ये था कि ये नॉन मिलिट्री टारगेट है। तो इंडिया में नॉन मिलिट्री टारगेट जो है सब सिविलियन टारगेट हैं। सिविलियन टारगेट पे वो कैसे अटैक कर सकते हैं? तो जो भी था उनका जो भी इरादा रहा हो वो उसमें सक्सेसफुल नहीं हुए। अच्छा, अगर सक्सेसफुल हो जाते तो वो एक एस्केलेशन का मुद्दा बन जाता। वो सक्स तो उनका कितना उसमें एफर्ट था मैं उसके बारे में नहीं कह सकता हूँ, पर एफ सिक्सटीन को एक हमारे बाइसन जो कि अपग्रेडेड MiG-21 है उसने आ, सक्सेसफुली इंगेज किया। जब ऐसी लड़ाई होती है तो उसमें दोनों साइड मिसाइल फायर करेंगी, हो सकता है कि दोनों को क्षति पहुंचे, पर अगर ये मुद्दा बढ़ा और एस्केलेशन हुआ तो उसमें जो एक्सचेंज होगा उसमें पाकिस्तान को बहुत नुकसान होगा।
जी, पाकिस्तान को बहुत नुकसान होगा। पॉलिटिकल, मैं कर्नल दानवीर आपके पास आऊंगा, गौरव भाटिया मैं आपके पास भी आऊंगा। पॉलिटिकल विल की जरूरत है और वो पॉलिटिकल विल गौरव भाटिया में आगे भी दिखेगी क्या? क्योंकि पॉइंट इस समय यह है कि कहीं ना कहीं भारत के अंदर से भी कुछ आवाजें उठ रही है कि वॉर मॉन्गरिंग से सोल्यूशन नहीं है। कोई वॉर मॉन्गर नहीं होता, लेकिन हम पे तो जंग थोपी जा रही है। क्या अभी भी पॉलिटिकल विल है वो? गौरव भाटिया, देन पल्लवी।
देखिए, पूर्व एयर मार्शल निर्दोष त्यागी जी ने अभी बहुत सही बात कही और मैं उसी को आगे बढ़ाऊंगा कि हमारी सेना और वायु सेना हमेशा वीर रही है, लेकिन उनको खुला हाथ देना, एक राजनीतिक इच्छा शक्ति दिखाना कि जो वो सही समझते हैं देश के हित में कर सके, वो भी आवश्यक होता है, उसकी अनदेखी नहीं होनी चाहिए। और अमीश जी, आप बताइए, मैं तो कहता हूं अच्छी बात है कि कुछ राजनीतिक दल जो एयर चीफ मार्शल धनोआ को झूठा कह रहे थे, आज कम से कम उसी वायुसेना की तारीफ कर रहे हैं और उनके योगदान को समझ रहे हैं। और आपसे मेरी गुजारिश है, नरेंद्र मोदी जी की तारीफ आप मत करिए, इसलिए मत करिए कि कुछ लोग परेशान होते हैं उससे। नरेंद्र मोदी जी भारत के जो 130 करोड़ नागरिक हैं उनके दिल में है और वो वही कर रहे हैं जो एक देशवासी करेगा, तारीफ कराने के लिए नहीं, इसलिए कि पाकिस्तान को सबक सिखाया जाए। इमरान ख़ान ने आज एक बात कही कि हथियार मेरे पास भी हैं और हथियार भारत के पास भी हैं। अरे इमरान ख़ान, हथियार तो हैं, लेकिन जो वीरता, जो पराक्रम, जो जज्बा भारत की सेना के पास है, वो कहां से लाएगा एक भिखारी जो देश है और जो एक आतंकिस्तान देश है।
जी जी
ये बड़ा फर्क है भारत में और पाकिस्तान में।
बिल्कुल, आपके माइक में कुछ दिक्कत है, हम इसको माइक की दिक्कत को ठीक कराने की कोशिश करते हैं।
हमारे पास 400 बिलियन यूएस डॉलर्स का रिजर्व है।
गौरव भाटिया, ओके, पल्लवी, पल्लवी, पल्लवी आपका रिस्पॉन्स। जैनी साहब मैं आपके पास आ रहा हूं। पल्लवी शर्मा रिस्पॉन्ड।
अमीश जी प्लीज, अब अब अगर आप मेरे को इंटरप्ट करेंगे तो आप अपनी निष्पक्षता पहले साबित कीजिए।
जी जी, अब you make your point, make your point. नहीं, मेरी निष्पक्षता पर मुझे आपसे नहीं, नहीं, सेकंड, नहीं, नहीं, मैं आप मेरी अपनी निष्पक्षता पर मुझे आपसे सर्टिफिकेट नहीं चाहिए।
आपने किसी को इंटरप्ट नहीं किया, आप मुझे भी मत कीजिएगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ,
ये देश का नंबर वन शो है, मेरी निष्पक्षता मेरा व्यूअर बताता है और वो बताता है, हर गुरुवार को बताता है। This is number one show of India और मेरी निष्पक्षता मेरा व्यूअर बताता है।
मैं मैं आपसे
आप अपनी निष्पक्षता की चिंता करिए, अपनी बात को रखिए।
एक तो पहले आप आराम से पहले अपना गुणगान और मोदी जी का गुणगान कर लीजिए, फिर सैनिकों की बात करते हैं, फिर देश की बात करते नहीं कर रहे हैं आप, वही अफसोस है।
ना ना, बिल्कुल मैं आराम से बात कर रहा हूं। आप, आप एक सेकंड, एक सेकंड, मैं मैडम, मैं अपने देश का गुणगान कर रहा हूं, मैं अपने देश का गुणगान कर रहा हूं। You can, you can hate Narendra Modi, but he is the prime minister of this country.
अब सुन लीजिए प्लीज, अच्छा ठीक है, अब सुन लीजिए, कोई हाँ अब सुन लीजिए।
Hold on, make your point, make your point, make your point.
देखिए पहली बात, यहां पर बार बार बात हो रही है कि 1971 में इंदिरा गांधी जी ने श्रेय लिया।
50 seconds.
क्या हम नहीं जानते 1900 जो इकहत्तर का जो युद्ध हुआ उसके बाद जनरल मानिक शॉ का कितना गुणगान हुआ, जगजीत सिंह अरोड़ा जी का कितना गुणगान हुआ। आज से मोदी मोदी अगर चल रहा है, आप वो कर रहे हैं और कोई और करेगा तो क्या हमारा फर्ज नहीं बनता हम बोले कि भाई ये हक सिर्फ हमारे वायुसेना का है, ये हक सिर्फ देश की सेना का है।
पल्लवी जी, पल्लवी जी, पल्लवी जी, पल्लवी बिल्कुल बोलूंगा, आपने एक बहुत ही डेंजरस स्टेटमेंट दे दिया, आपने बहुत डेंजरस स्टेटमेंट दे दिया कि मानिक शाह का गुणगान हुआ।
अब आप देखिए बीच में बोले, मैंने किसी के बीच बोला, देश के सेना को श्रेय मिलना चाहिए। कांग्रेस पार्टी देश के सेना के साथ खड़ी है, कांग्रेस पार्टी देश की सेना के साथ खड़ी है।
ये मानिक शाह वही है जो साउथ ब्लॉक में फील्ड मार्शल का ऑफिस, उसका सामान उठा के इंदिरा गांधी ने बाहर फेंकवा दिया था।
दूसरी बात, दूसरी ये आप बोलते रहिए, ये आपके ये आपके व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में खबरें आती होंगी, देश नहीं मानता।
ये मानिक शाह वही है जिसकी पेंशन के लिए उसको लड़ना पड़ा था। और जैनी साहब यहां बैठे हैं, मानिक शाह वही है मैडम जो खत्म हुए जब उन जब उनका निधन हुआ तो ए के एंटनी ने भारतीय सेना के अध्यक्ष को, लोकल कमांडर्स को उनके शव पे श्रद्धांजलि देने के लिए मना किया।
ये आपके व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में खबरें आती होंगी, देश नहीं मानता। आज बच्चा बच्चा जानता है जनरल मानिक शाह कौन है, क्योंकि उन्होंने इकहत्तर के युद्ध में पाकिस्तान के दो हिस्से किए श्रीमती इंदिरा गांधी जी के नेतृत्व में। आप झूठ अफवाह मत फैलाइए, आप झूठ अफवाह मत फैलाइए।
मैम आपने बिल्कुल गलत स्टेटमेंट दे दिया है। ये आपको फैक्ट्स नहीं मालूम है।
जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा जी को और मानिक शाह जी को सब जानते हैं, देश का बच्चा बच्चा जानता है, क्योंकि इंदिरा गांधी जी
आपने जनरल मानिक शाह का नाम लेकर, सैम मानिक शाह का नाम लेकर और जिस तरीके से आपने गुमराह करने की कोशिश करी है,
नहीं, ये
के
मेरे
बात में,
नेतृत्व में,
को इससे आपत्ति है,
ये बात में,
क्योंकि इंदिरा गांधी जी के नेतृत्व में
आपत्ति है मैडम।
ये बात,
आपने उस आदमी का जितना बेइज्जती करी है,
उन्होंने 1970 का युद्ध लड़ा और
ये बात में,
जनरल जैनी यहां बैठे हैं,
पाकिस्तान के दो
ये बात
मेरे से उम्र में बड़े हैं।
हिस्से किए, पाकिस्तान के दो हिस्से किए उन्होंने।
मैं कर्नल दानवीर की हंड्रेड परसेंट सपोर्ट करूंगा कि जो अपमान जनरल मानिक शॉ का हुआ वो मेरे ख्याल में भगवान किसी भी फौजी समाज,
उनका कोई अपमान नहीं हुआ,
अरे मैडम,
अरे कैसे नहीं
वो देश
उसके
हुआ,
के शूरा
ऑफिस
एक सेकंड, एक एक
थे।
मरते
करके, एक एक
से सामान उठा के
मरते
करके, एक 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 एक
आज
बाहर फेंक दिया गया।
करके।
देश का बच्चा
मरते मरते
क्या बात कर रहे हैं आप,
बच्चा उन्हें
जिस
क्या
जानता है,
दिन, जिस दिन
बात कर रहे हैं आप?
आज देश का बच्चा बच्चा उन्हें जानता है।
मरने वाले थे, जिस दिन मरने वाले,
पल्लवी, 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 ये आर्मी के जनरल रिटायर्ड हैं, इनके
कैसे जानता है? क्योंकि उन्होंने श्रीमती,
देखिए पल्लवी जी, पल्लवी जी
सफेद बालों को तो लिहाज करिए,
नहीं एक मिनट,
सुनिए,
वो कर्नल रिटायर्ड है,
मुझे जब उन्होंने रोका तब
मैं आपको,
उनके अनुभव का तो नहीं, नहीं, मैंने तो तब को रोका।
क्यों नहीं आप बोले, तब क्यों नहीं आप बोले?
अरे आप गलत बोल रही हैं,
आप
आप, आप देखिए,
आप गलत बोल रही हैं
गलत बोल रही हैं,
आपने गलत तार को छेड़ा।
मैडम।
एक सेकंड, एक सेकंड,
आप देखिए,
तो आप अपनी चांस पे बोल सकते थे।
क्यों बोले अपने चांस पे? आपको टोकना जरूरी है।
सुनिए, श्रीमती इंदिरा गांधी
मैं
आप गलत प्रोपेगेंडा कर रही हैं, आप गलत
जी के नेतृत्व में उन्होंने युद्ध लड़ा।
नहीं, नहीं, एक सेकंड, एक
प्रोपेगेंडा कर रही हैं।
आज देश
सेकंड।
मैं आपको
का बच्चा बच्चा
अच्छा, एजीबी
गलत नहीं बोलने दूंगा।
जानता है
जैनी, एजीबी
मेरे जज्बात
जनरल मानिक शाह कौन है और
कर्नल दानवीर, कर्नल दानवीर,
आहत हुए हैं अमीश,
जनरल जगजीत सिंह
तीस सेकंड।
मेरे
जैनी,
अरोड़ा जी कौन है।
जज्बात आहत हो गए इनके वक्तव्य से।
जैनी साहब, जैनी साहब, एक सेकंड, जैनी साहब, अच्छा, जैनी, जैनी साहब को मैं दे रहा हूं मौका।
facts, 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 facts,
दानवीर साहब एक मिनट रुकिए, मैं समझ सकता हूं इमोशनल हो रहे हैं आप लोग, ये देश इमोशनल हो रहा है।
fact,
देखिए, इस समय पाकिस्तान देख रहा होगा तो देख रहा होगा कि क्या कुछ हो रहा है हमारे देश के अंदर। हम इस समय जिस सिचुएशन में बैठे हैं जैनी साहब, ये सब कुछ हम अफोर्ड कर सकते हैं क्या?
fact. जी,
हम, हम कह रहे हैं इकहत्तर में किसको क्रेडिट मिला, किसको नहीं मिला। आज 2019 में हम खड़े हैं जैनी साहब, जो सिचुएशन है,
पहली बात तो ये, पहली बात क्योंकि एक बहुत गलत बात हो गई जो,
बिल्कुल ये बात आपने शुरू
एक
please Pallavi, Pallavi
की
सेकंड, एक second, let, let him
please, Pallavi
इकहत्तर में
complete,
please, Pallavi
इंदिरा गांधी जी
एक
please,
को क्रेडिट मिला तो आज मोदी
सेकंड, एक
please, please
जी को क्यों नहीं
second Pallavi,
give me ten second, give me ten second,
मिलना चाहिए?
understand इस सिचुएशन की कॉम्प्लेक्सिटी क्या है।
क्योंकि गलत पर्सपेक्टिव, गलत, गलत पर्सपेक्टिव जनता को नहीं जाना चाहिए। आप अगर मानिक चौक साहब की बात मैं दस सेकंड में खत्म करूंगा क्योंकि वो डिबेट का सब्जेक्ट नहीं है।
जी जी,
मरते दम तक उनको उनका चेक नहीं मिला था। Last day of his breath को लास्ट को प्राइम मिनिस्टर चेक लेके गए थे। उनके जो, जो जब क्रिमेशन हुआ, not a single person of repute attended his, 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 his cremation
अच्छा सर, एक सवाल, एक सवाल, आप जानते हैं मैं आपकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, एक सवाल सर, एक
एक second, let him
and he was given
आपको दस सेकंड
complete, let
this thing.
टोक रही हूँ सर, एक सवाल,
him complete
No, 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 hold
मैं इन्हीं से
Pallavi.
on.
सवाल कर रही हूँ, आप क्यों बीच
पल्लवी मैं आपको
Let me
में बोल रहे हैं?
40 नहीं मैं बीच में बोलूँगा, आप
speak, let me speak,
दस सेकंड
एक
let me speak,
सर, एक सवाल,
सैनिक को तो 40 सेकंड तो बोलने दीजिए, उस, उस
let me speak. No, you
एक सवाल सर,
व्यक्ति को,
can ask me later.
आप मुझे
उनके सफेद बालों को भी ध्यान
Let me finish.
बताइए, आप
रखिए।
You are, you are hijacking the debate.
मुझे बताइए, एक सवाल, एक सवाल सर, आज जनरल मानेकशॉ को देश का
You are hijacking the debate. No, no, you are, you are
You have made a
बच्चा
hijacking the debate.
wrong
I am sorry.
बच्चा जानता है या नहीं?
comment, ma'am.
You are hijacking the
और
You have
debate.
कर्नल दानवीर,
hurt below the belt.
कैसे जानता है?
कर्नल दानवीर,
क्या इसलिए नहीं जानता कि उन्होंने
He was insulted.
He was
He was
1971 का युद्ध लड़ा
insulted by, by the
insulted. The
श्रीमती इंदिरा
Congress,
army was insulted
गांधी जी के नेतृत्व में?
by the government, by the then government.
by the by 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 Manekshaw.
He was insulted.
He was lying on his deathbed when the Prime Minister took the bloody check to him of one point some crores. ये रही आपकी पेंशन. 17 years it took for that government to uh, decide the pension of this thing.
क्या बात कर रही हैं आप मैडम?
17 years. And जब उनका कुनूर में वेलिंगटन के पास उनका जब लास्ट राइट्स हो रहा था, not a single person from the government went to attend to his district, neither the defense minister nor the defense secretary.
but we are not, मैं, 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 मैं निवेदन करना चाहता हूं, ये डिबेट पाकिस्तान में वायरल कर देगा। मैं इसलिए निवेदन कर रहा हूं आप लोगों को, आप फॉर्मर सोल्जर्स हैं, आप सो, नहीं बिल्कुल बिल्कुल I agree, I
No, क्योंकि इन्होंने बोला
नहीं,
पर्सपेक्टिव करेक्ट,
agree.
मैं, मैं
उन्होंने रॉन्ग बटन
वायरल हो जाए,
आज भी उस पर कायम हूं
को, एक second Pallavi hold on, Pallavi hold on,
वायरल हो सकता है।
कि आज अगर देश का बच्चा बच्चा जनरल मानेकशॉ और जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा को जानता है तो इसलिए जानता है कि उन्होंने 1971 का युद्ध लड़ा और वो युद्ध श्रीमती इंदिरा गांधी जी के
Danveer साहब होल्ड ऑन, दानवीर साहब hold on, Pallavi hold on, Pallavi hold on, Pallavi hold on. We are not debating on General Manekshaw. एक second, Gaurav Bhatia, let I I go out of this studio now. Gaurav Bhatia, Gaurav Bhatia, Gaurav, Gaurav Bhatia,
20 साल बाद
नेतृत्व में लड़ा गया।
Gaurav, एक सेकंड, एक सेकंड मैडम, हम वॉर जोन में, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं आप लोगों से, मैं हम वॉर जोन में खड़े हैं, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल ना करें।
इसमें क्या गलत है?
निर्दोष त्यागी साहब काफी देर से इंतजार कर रहे हैं अपनी बात को रखने के लिए। गौरव, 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 गौरव भाट, गौरव भाटिया, गौरव, गौरव भाटिया, मैं उम्मीद करता हूं कि राजनीतिकरण से हम दूर रहेंगे, जरूरी है इस समय।
अमीर जी, अमीर जी, हाँ जी,
ये देश वॉर जोन में खड़ा है,
अमीर जी, बिल्कुल मैं, मैं पूरा प्रयास करूंगा कि मर्यादा रखे और राजनीतिकरण ना हो। और एक बात जरूर कहना चाहूंगा, जब फॉर्मर सोल्जर कुछ बात कहे तो उनकी बात हमें धैर्य से सुननी चाहिए और उसका सम्मान करना चाहिए। Once a soldier always a soldier. हम सबसे बहुत ज्यादा भूमिका उनकी है देश को सुरक्षित और मजबूत रखने में। अब मैं एक बात पाकिस्तान को कहना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से। देखिए, अभूतपूर्व कार्रवाई हुई। क्यों हुई? जब पुलवामा अटैक हुआ उसके बाद 1971 के बाद जो है पाकिस्तान के स्पेस में जाके जिस तरह से अटैक किया गया, ये पहले कभी नहीं हुआ। 1996 से मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा था पाकिस्तान का अमीर जी, जो वापस 24 घंटे के अंदर ले लिया गया।
लेकिन वो तो लेट लिया आपने सर, देखिए वो तो लेट लिया, वो फैसला, वो तो आर्मी, आर्मी के वेटरन्स भी कहते हैं वो लेट लिया आप लोगों ने
1960 से इंडस वाटर ट्रीटी थी, मतलब भारत, भारत का पानी और
इसी
फैसला।
पाकिस्तान जाता था।
चैनल पे चिल्लाते रहे कि ये बंद करो, बंद करो, सानिहान
पर हमें खुशी है कि लिया तो सही, लेकिन हमें
नहीं, मैं अमीर जी
बंद करो।
खुशी है आपने लिया तो सही, लेकिन बहुत देर से लिया।
अपनी बात रख लूं। अमीर जी, मैं अपनी बात पूरी कर लूं, मैं अपनी बात पूरी कर लूं।
जी बिल्कुल रखिए अब अपनी बात, 40 सेकंड है आपके।
देखिए, मैं केवल यह कहना चाह रहा हूं कि पिछले पिछले तेरह चौदह दिन में जो ऐतिहासिक फैसले लिए गए हैं उससे कहीं ना कहीं ये जो आतंकी देश है पाकिस्तान, इसकी कमर टूट गई है। और जो हमारी नदियों का पानी है वो भी पाकिस्तान ना जाए। 1960 की इंडस वाटर ट्रीटी का फैसला लिया गया है।
जी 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 जी।
आज बड़ी बात यह है कि मसूद अजहर का भाई और उसका बहनोई मारा गया कल की स्ट्राइक में। वो दर्द हुआ मसूद अजहर को, और वो दिन भी दूर नहीं जब मसूद अजहर भी या तो भारत आएगा अपने
जी, 20 सेकंड दीजिए अनिल
ठीक है Gaurav, Pallavi wants to respond.
कुकर्मों का जो है
Gaurav, you made your point.
देखिए हम
फेस करने अंजाम, या
Gaurav, you made your point. You got your time.
देखिए
उसे मार गिराया
ठीक है,
कांग्रेस पार्टी सक्षम तौर से सरकार के साथ है।
जाएगा।
हमने बार बार ये कहा, मेरे पार्टी प्रेसिडेंट ने पहले दिन ये कहा कि कांग्रेस पार्टी सरकार के साथ है, सरकार जो निर्णय ले हम उनके साथ है। गौरव भाटिया जी ने इंडस ट्रीटी की बात की, हम भी चाहते हैं कि वो जो पाकिस्तान को पानी जा रहा है वो रोक दिया जाए। हमें उरी में भी इस सरकार ने ये वादा किया था, उरी के बाद भी, कि वो रोक दिया जाएगा, लेकिन अब हम चाहते हैं कि वो उस वादे पे पूरी उतरे। दूसरी बात मैं कहना चाहती हूं कि हम मिलिट्री स्ट्राइक पे अगर आज जो हम मिलिट्री स्ट्राइक की बात करते हैं, हम शत शत नमन करते हैं अपने उन वीर सैनिकों को जो रणभूमि में उतरे और पाकिस्तान को ऐसा करारा तमाचा मारा कि आज उसकी गूंज से पाकिस्तान खुद बहरा हो गया। लेकिन हम ये भी सरकार से एक दरख्वास्त करना चाहते हैं आपके चैनल के जरिए अमीश जी और गौरव जी यहाँ सरकार के प्रतिनिधि हैं, स्पोक्स पर्सन है, मैं उन्हें भी बताना चाहती हूँ, उनके जरिए ये दरख्वास्त करती हूँ, बीजेपी के स्पोक्स पर्सन है, उनके जरिए ये दरख्वास्त करती हूँ कि आप ऐसी कूटनीतियां बनाइए, ऐसे डिप्लोमेटिक भी कड़े कदम लीजिए जिससे पाकिस्तान को लगे कि अब उनकी कमर कस, हिंदुस्तान ने कमर कस ली है और अब पाकिस्तान बचेगा नहीं।
बीजेपी के स्पोक्स पर्सन है, उनकी पार्टी सरकार में है। जी देखिए, सबसे बड़ा कूटनीतिक जीत तो भारत की तब हुई जब फ्रांस ने खुद बोला कि हम आ, मसूद अजहर के खिलाफ या जैश के खिलाफ हम प्रपोजल लेकर आएंगे यूएन के अंदर।
देखिए यही हम कह रहे हैं अमीश जी कि मसूद अजहर को पकड़ के लाइए, क्योंकि दिल में एक खलल रह जाएगी अगर वो आदमी जिसने ये सब किया वो खुला घूमता रहे।
दूसरी बड़ी जीत हुई, एक सेकंड, दूसरी बड़ी जीत, एक सेकंड, आपने अपनी बात पल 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 पल्लवी, बिल्कुल आपकी आपकी जो भावना है उसी को अरुण जेटली ने आज बोला।
तो सरकार से यही दरख्वास्त है कि आप मसूद अजहर को पकड़ के लाइए।
आपकी जो भावना है उसी को अरुण जेटली ने बोला कि जैसे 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 ओसामा बिन लादेन को पर कार्रवाई हुई थी उसी तरह की कार्रवाई होगी।
सर बिल्कुल हम
लेकिन मैं आप, आपने डिप्लोमेटिक आपने डिप्लोमेटिक प्रयासों की बात करी, चाइना ने बिना नाम लिए पाकिस्तान को लताड़ा है।
बिल्कुल हम सरकार के साथ हैं, पर सरकार करके दिखाए।
यह भारत की बड़ी डिप्लोमेटिक जीत है, देश की बड़ी डिप्लोमेटिक जीत है। अमेरिका भारत के साथ खड़ा है इस कार्रवाई के अंदर, वो बड़ी बात है। रशिया, इजराइल वो भारत के साथ खड़े हैं, वो बड़ी कार्रवाई है। इसीलिए इस ग्लोबल टेंशन और ग्लोबल प्रेशर की वजह से आज इमरान ख़ान को एक बार नहीं दो बार कहना पड़ा कि हम बातचीत करना चाहते हैं, बातचीत ही रास्ता है। ये मैसेज देने की कोशिश करी कि अब रुकना चाहिए भारत को, क्योंकि पाकिस्तान ने जो आज हिमाकत करने की कोशिश करी और हमारे फाइटर जेट्स ने उनको मार गिराया। आप देखिए इतिहास में पहली बार हुआ है, मिग विमान ने एफ सिक्सटीन को मार गिराया है। ये बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है, क्योंकि मिग की व्यू रचना और एफ सिक्सटीन की व्यू रचना में बहुत फर्क है। मैं कहूंगा एफ सिक्सटीन बहुत ताकतवर विमान है, लेकिन मिग ने उसको मार गिराया है। और दूसरा आडंबर जो चलाने की कोशिश हुई पॉलिटिकली, वो मैं बहुत बहुत तरीके से क्लियर आउट करना चाहता हूं कि मिराज जिन्होंने कल ये हल्ला बोला था पाकिस्तान के कैंप्स पे, ये डसॉल्ट का बनाया हुआ मिराज है, ये बात भी स्पष्ट होनी चाहिए। तो कहीं ना कहीं हम इस पूरे इस पूरे घटनाक्रम के अंदर हम आर्मी, एयरफोर्स सबकी तारीफ है, लेकिन टेक्नोलॉजी की भी तारीफ है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। मेरे साथ आ, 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 पूर्व एयर मार्शल है, वो कुछ अपनी बात को ऐड करना चाहते हैं। Abhijit wants to say something. Tyagi साहब, इस समय जो स्थिति है उसके अंदर एक ग्लोबल डिप्लोमेटिक प्रेशर है, दूसरा है हमारी एयर स्ट्राइक्स का दबाव जो पाकिस्तान पर देखने को मिल रहा है। यहां से अगर एक्सेलरेशन होती है, मामला बढ़ता है, तो क्या कहां तक जा सकता है?
देखिए, मामला अगर बढ़ेगा तो ऐसे धीमे धीमे करके ये ज़्यादा दिन नहीं रहेगा। अगर बढ़ा तो एकदम से बढ़ के ऑल आउट वॉर हो जाएगी, और नहीं है तो ये थोड़े दिन के बाद में डिप्लोमेटिक प्रेशर में दोनों साइड किसी न किसी नतीजे पे पहुंच जाएंगी। तो ये बत, ये कहना तो मुश्किल है कि क्या रुख ये लेगा, पर जहाँ तक मेरा अपना अंदाज़ है, पाकिस्तान की एयरफोर्स और पाकिस्तान की सेना ये नहीं चाहेगी कि इंडिया से डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन हो, क्योंकि ये उनके हित में नहीं है। भारतीय वायुसेना बहुत मजबूत है, पाकिस्तानी वायुसेना को इसकी पूरी जानकारी है और उनकी ये दशा नहीं है कि वो भारतीय वायुसेना से टक्कर ले सकें, और इस जानकारी के साथ वो जानते हैं कि इस तरह के छोटे मोटे you know कार्रवाई तो वो कर सकते हैं, पर अगर ऑल आउट वॉर हुई तो उनको बहुत ही ज़्यादा नुकसान होगा और मुझे नहीं लगता है कि वो इसमें दिलचस्पी लेंगे।
जी। अब अभिजीत, इमरान खान कह रहे हैं कि बातचीत होनी चाहिए और हमारे देश में कुछ तथाकथित हैं जो कहते हैं वॉर मॉन्गरिंग नहीं करनी चाहिए, बातचीत होनी जा, हो जानी चाहिए। क्या इस माहौल में हमें बातचीत की बातचीत भी करनी चाहिए क्या? हमने तो बात हमने तो बातचीत के पुलिंदे बांधे हुए हैं पिछले सत्तर सालों के इतिहास के अंदर, हम तो बातचीत का ही गुणगान करते रहे।
नहीं, बातचीत
मौजूदा जो सरकार है उसने भी पहले डायलॉग का एक एंगेजमेंट करा था, लेकिन रिजल्ट क्या मिला हमें?
बातचीत की नौबत अब यहां तक पहुंची। सुनिए सुनिए, बातचीत ही हम लोग करते रहे, सिर्फ बातचीत, सिर्फ बातचीत। बातचीत की नौबत यह कि बातचीत में बहस हो गई, अभी थप्पड़ मारना शुरू कर दो, इनको थप्पड़ मारना शुरू कर दो। और हम उस प्रथा में नहीं जाते जहां पे एक गाल में थप्पड़ मारो दूसरे गाल में। ये चल रहा था सात आठ साल पहले तक, एक गाल में थप्पड़ मारो दूसरा गाल आगे कर दो, हमको नहीं चाहिए। अभी पल्लवी शर्मा जी ने गौरव जी को बताया कि आप ये कीजिए पाकिस्तान के खिलाफ, ये कीजिए आप पाकिस्तान के खिलाफ, ये कीजिए। जिस दिन करेंगे आप लोग क्वेश्चन उठाओगे।
आप लोग क्वेश्चन उठाते हो, क्योंकि आज पूरा देश जवानों के साथ खड़ा है, आर्मी के साथ खड़ा है, शहादत के नाम पे सब लोग रो रहे हैं, घड़ियाली आंसू बहा रहे हैं, लेकिन आज आपकी हिम्मत नहीं है। लेकिन 10 दिन बाद जब फिर मोदी ये करेंगे या सरकार करेगी, तब आप क्वेश्चन करोगे। कौन, किसने क्वेश्चन किया बताइए? ये नहीं आप ही के लोगों ने क्वेश्चन किया, आपकी सरकार ने क्वेश्चन, आपके, आपकी पार्टी ने क्वेश्चन किया, जेएनयू के टुकड़े टुकड़े गैंग ने क्वेश्चन किया। अरे मैं बोलता हूं पाकिस्तान जाने की जरूरत क्या?
प्लीज जवाब देने दीजिए।
मजूर असद, असद और इनको पकड़ने का हाफिज को इंडिया में भरे पड़े हैं, इंडिया में कश्मीर में भरे पड़े हैं, मुंबई में भरे पड़े हैं, दिल्ली में भरे पड़े, जो देश में टुकड़े टुकड़े की बात कर रहे हैं उनको आप जेल के अंदर तक नहीं डाल पा रहे। अब मारने की बात तो छोड़ दीजिए, एक तो जेल में, जेल में सड़ाई है उनको, वकीलों ने मारा था उनको पकड़ के।
देखिए अभिजीत जी, अभिजीत जी आप एक संगीतकार हैं, राजनीतिक नहीं रुचि रखते, रुचि रखते होंगे, लेकिन मैं आपसे एक सवाल करना चाहती हूँ।
मैं नेशनलिस्ट हूं, मैं नेशनलिस्ट हूं, मैं देश की बात करता हूं।
अभी आपने एक बहुत बड़ा इल्जाम लगाया, आपने कहा कांग्रेस पार्टी सरकार पर उंगली उठा रही है। कांग्रेस पार्टी में बहुत से दिग्गज नेता हैं, आप किसी एक नेता का नाम ले लीजिए जिसने सरकार पर उंगली उठाई हो और कहा हो कि ये कार्रवाई गलत की या ये कार्रवाई नहीं होनी चाहिए थी पुलवामा अटैक के बाद।
सर्जिकल सर्जिकल स्ट्राइक, सिर्फ सर्जिकल स्ट्राइक के सवाल, सर्जिकल स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक, एक मिनट, आप नाम लीजिए, आप नाम आप लेंगे, नाम आप नहीं लेंगे, बताइए।
एक नाम लीजिए, हवाई बातें मत कीजिए, एक नाम लीजिएगा, एक नेता का नाम लीजिएगा मेरी पार्टी का जिसने सरकार पर उंगली उठाकर कहा पुलवामा के बाद कि ये गलत कदम उठाया सरकार ने।
सर्जिकल, सर्जिकल स्ट्राइक लीजिए, आप, आप, आप आंख बंद करके कान खोल के सुन रहे हैं, आप आंख बंद करके कान खोल के सुन रहे हैं।
एक नेता का नाम लीजिए, हवाई बातें मत कीजिए, एक नेता का नाम लीजिए, नहीं तो आप एक्सपोज हो जाएंगे,
सर्जिकल स्ट्राइक पे सवाल
नहीं तो सर्जिकल
आप एक्सपोज हो
किसने किया था?
स्ट्राइक पे डाउट किसने किया?
इसके
जाएंगे देश के सामने।
सर्जिकल स्ट्राइक पे डाउट
एक नेता
जे
किसने
का नाम
आप बताइए,
किया?
लीजिए सर, मैं पुलवामा के
आप बता दीजिएगा, आपको
नहीं, पुलवामा वो
बाद बोल रही हूं,
नहीं मालूम कि
बहुत देर की बात है,
he
सर्जिकल स्ट्राइक का नाम
एक
is talking about surgical
किसने लिया था?
नेता का नाम लीजिए
strike.
आप बीज
सर,
सर्जिकल
देखो, आप बीज देखो,
एक
स्ट्राइक का नाम
बीज।
नेता।
किस, किसने लिया था?
सर्जिकल स्ट्राइक पे भी कांग्रेस पार्टी ने कभी
सर्जिकल स्ट्राइक पे
सर्जिकल स्ट्राइक का
सवाल नहीं
प्रूफ
नाम किस, किन्होंने लिया
उठाया। हम
मांगा, प्रूफ।
था?
नहीं, आप गलत
और
AGP Jaini,
बयान मत
पाकिस्तान में
AGP Jaini,
दीजिए।
जाके
AGP Jaini कुछ कहना चाह रहे हैं।
हमने कहा कि
सर्जिकल स्ट्राइक के लिए,
बाउंड्री गिराया था कि सरकार चेंज कर दो, हमारी सरकार ले आओ।
पॉलिटिसाइज मत कीजिए, इस देश की
सर्जिकल स्ट्राइक के लिए,
अच्छा
सेना को
सर्जिकल strike,
जैनी साहब कुछ कहना चाह रहे हैं।
राजनीति में मत घसीटिए,
Pallavi, Pallavi, Pallavi,
अच्छा जैनी साहब कुछ कह रहे हैं।
हमने ये
Pallavi
एक सेकंड, एक
कहा,
please, मैं
सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक
हमने कभी उस पर
दस second, please,
सेकंड।
शक नहीं किया, ना उस पर
please, please,
पल्लवी, पल्लवी, एजीपी जैनी को बोलने दीजिए ना।
प्रश्न उठाया।
please.
गलत बयान नहीं होना चाहिए।
पल्लवी, पल्लवी, एजीपी, अच्छा
जब सर्जिकल स्ट्राइक में इतना ब्रेव एक्शन इंडियन आर्मी के स्पेशल फोर्सेस ने किया, तो एक राजनीतिक पार्टी ने, जबकि के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस ने पब्लिक डोमेन में डाला कि हमने ऐसा किया है, तो पार्टियों ने ये पूछा कि हमें प्रूफ दीजिए इस बात का।
नहीं, मैं सिर्फ कांग्रेस पार्टी का पक्ष रख रही हूं,
नहीं, एक मिनट बोलने दीजिए, प्लीज बोलने दीजिए, आप
उनको बोलने दीजिए ना।
कांग्रेस पार्टी ने ऐसा कोई सवाल नहीं उठाया।
बोले, प्लीज बोलने दीजिए, please.
नहीं, आप फिर गलत,
No,
नहीं, पर let
मेरी
this is wrong,
him complete.
पार्टी पर गलत बयानबाजी मत कीजिए सर, प्लीज।
no, hold on, hold on. अभी एक बात मैं साफ करना चाहता हूं अमीश, जो कि, कि गलत परसेप्शन जा रहा है देश में। सब लोग बोल रहे हैं हमने आर्मी को, एयरफोर्स को, डिफेंस फोर्सेस को फ्री हैंड दे रखा है, फ्री छूट दे रखी है, जैसे हुए। देखिए, हमारी इंडियन आर्मी या डिफेंस फोर्सेस जो है वर्ल्ड की सबसे बड़ी अपोलिटिकल, अराजनीतिक फौज है।
बिल्कुल सही कहा आपने, and we are proud of that.
और अगर आज, एक मिनट अमीश, मुझे बोलने दो, बिकॉज ये बहुत जरूरी बात है, बहुत ही जरूरी बात, अहम। अगर चेक के पाकिस्तान से वॉर डिक्लेयर करनी है आर्मी नहीं करेगी, वो पॉलिटिकल डिसीजन होगा, वो पॉलिटिकल डिसीजन होगा। तो आर्मी के ऊपर मत थोपो कि आर्मी बोलेगी वॉर, आर्मी वॉर में जाएगी। अगर किसी ने लड़ाई लड़नी है, अगर एक मिनट, अगर अगर करनी, let the politician today say we are at war with Pakistan, Indian Army will win this war and show you the result to this country.
मैं नहीं बोल रही, आप बोलिए।
And I think I think प्रधानमंत्री मोदी ने जब पुलवामा का ये दुखद
It has to be a political decision and not a military decision.
You, you, जी जी एक सेकंड, कर्नल दानवीर को भी आने दीजिए।
देखिए अमीश जी, दस सेकेंड,
कर्नल दानवीर, बहुत जैनी साहब ने बहुत ही बहुत ही अहम बात करी कि पॉलिटिकल डिसीजंस होते हैं, और अब यहां से हम कहां जाएंगे वो भी पॉलिटिकल डिसीजन होगा। What is your take?
मैं अरुण जेटली साहब का जो स्टेटमेंट है उसको बहुत गंभीरता से और इस पॉइंट पे दोबारा इन कॉन्टेक्स्ट लाना चाहूँगा। उन्होंने बोला कि आज की परिस्थिति में कुछ भी नामुमकिन नहीं है और अगर एबटाबाद में अमेरिका ने करा था तो ये काम हम भी कर सकते हैं। तो इससे संदेश बड़ा क्लियर जाता है जो अरुण जेटली जी ने जो उस समय बोला कि हम जो है काउंटर टेरर ऑप्स जारी रखेंगे और हम आ, पाकिस्तान के हिंटरलैंड में जहां जहां आतंकवादी छुपे हैं वहां पर हम
घुस के मारेंगे।
एक सेकंड, निर्दोष त्यागी
स्ट्राइक करेंगे।
दस सेकेंड, दस सेकेंड।
कुछ कहना चाह रहे हैं। मैं पहले भी आपको बताऊंगा, निर्दोष त्यागी कुछ इंपॉर्टेंट बात पॉइंट मेक करना चाह रहे हैं।
अमीश जी अब मुझे आने दीजिए।
निर्दोष त्यागी 30 सेकंड आप अपनी बात को रखिए क्विकली.
हाँ, मैं ये कहना चाहूँगा कि जैसा आपने बोला कि आज MiG-21 ने एफ सिक्सटीन को एंगेज किया, फोर्स मॉडर्नाइजेशन आगे के लिए बहुत ज़रूरी है और कई बार जब फोर्स मॉडर्नाइजेशन होता है, जब कोशिश करती है नया इक्विपमेंट खरीदने की, तो वो राजनीतिक मुद्दा बन जाता है। तो मैं ये सबसे निवेदन करना चाहता हूँ कि जो भी, हाँ, no I am hinting, मैं नहीं, मैं किसी भी,
I know where you are hinting sir. Bad luck है इस देश का। I know where you are hinting, this is the bad luck of this nation. आपने बिना कहे बहुत बड़ी बात बोल दी है
हाँ, बट ये जो झूठे उस पर इल्ज़ाम लगाए जाते हैं जो भी, जी हाँ, वो अब कम से कम इस समय तो समझ आ जानी चाहिए कि इस तरह अगर बाधा डालते रहेंगे तो हमारी सेनाएं कमज़ोर होंगी और वो बहुत ही ख़राब होगा आगे के लिए।
जी
ऐसी डिबेट करते रहेंगे, उसमें झूठे इल्ज़ाम लगाते रहेंगे तो वो गलत होगा आगे के लिए।
बात बोली आपने और मेरे ख्याल से शायद
और समझ रहे हैं आपका इशारा, हम समझ रहे हैं आपका इशारा राफेल की तरफ है।
मैं आज
अगर आज राफेल होता तो बहुत सिचुएशन डिफरेंट होती, लेकिन मौजूदा स्थिति हमारे सामने है। राजनीति में नहीं पड़ना चाहिए और ना पढ़ने के दिन है ये, क्योंकि ये बैठक चल रही है, महत्वपूर्ण बैठक चल रही है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निवास स्थान पर, जहां पर तीनों सेनाओं के वायुसेना, थल सेना और नेवी, इनके अध्यक्ष शामिल हैं। वो बैठक अब खत्म हो गई है। पीएम आवास पर तीनों सेना प्रमुखों की बैठक खत्म हो गई है। करीब डेढ़ घंटे तक चली PM Modi के साथ यह अहम बैठक। नरेंद्र मोदी पल पल नजर रखे हुए हैं, एनएसए अजीत डोभाल पल पल नजर रखे हुए हैं। इस समय भारत वाकई बहुत सोच विचार में है आगे क्या करना है। मैं सीधा रुख करता हूं एक्सपर्ट्स का, आ, क्योंकि इस समय एक्सपर्ट्स की राय लेनी बेहद बेहद जरूरी है। गौरव भाटिया भी मेरे साथ बने हुए हैं, बीजेपी से, कांग्रेस से पल्लवी हैं, लेकिन मैं कर्नल दानवीर आपके पास आता हूं। 40 सेकंड के अंदर ये अहम बैठक खत्म हुई है।
ये बहुत बड़ी बैठक हुई है जिसमें तीनों सेनाओं के प्रमुख जो थे वो प्रधानमंत्री के साथ उन्होंने बातचीत करी।
जी।
आपको ये बोलना चाहूँगा कि जब हमने पुलवामा के बाद में जब हम बालाकोट में गए तो हमने सारे ऑप्शंस डिस्कस पहले कर चुके होंगे, वॉर गेमिंग कर चुके होंगे। थोड़ी सी फाइन ट्यूनिंग के बाद अभी तीनों सेना अध्यक्ष अपना अपने ऑप्शंस को प्रधानमंत्री के साथ डिस्कस करने गए हैं और प्रधानमंत्री ने पक्का कोई डिसीजन दिया होगा।
जी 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 जी
अब वो समय बताएगा कि क्या है।
जी। मैं गौरव भाटिया आपका रुख करता हूं। आज जॉइंट स्टेटमेंट आई विपक्ष की तरफ से, उन्होंने बोला वायुसेना की तो तारीफ है लेकिन इसका राजनीतिकरण कर रहे हैं नरेंद्र मोदी और मोदी सरकार।
अमीश जी देखिए, पाकिस्तान को तो सबक सिखाया ही जा रहा है और सिखाया भी जाएगा, लेकिन जो देश में दीमक है ना, जो ये कहते हैं कि हाँ पाकिस्तान से बातचीत होनी चाहिए पुलवामा अटैक के बाद, उन दीमक को मारना होगा। उन दीमकों को भी मारना होगा जो ये आरोप लगाते हैं कि पुलवामा घटना के बाद प्रधानमंत्री फोटो खिंचवा रहे थे, और उन दीमकों को भी मारना होगा जो सर्वदलीय बैठक के बाद कहते हैं कि देखिए ये सरकार राजनीतिक लाभ ले रही है। उन दीमकों को भी मारना होगा जो अलगाववादियों की सुरक्षा वापस होने के बाद कहते हैं कि ये गलत हुआ है, सुरक्षा वापस नहीं होनी चाहिए। और उन दीमकों को भी मारना होगा कि पुलवामा घटना की खबर आने के दो घंटे बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, ये
ऑपोजिशन को दीमक नहीं कह सकते भाटिया साहब, ये डेमोक्रेटिक कंट्री है।
जी।
कॉकरोच और दीमक हमारे देश को खा रहे हैं और इनको सही करना भी
अब अमीश जी रिस्पॉन्ड करने दीजिए।
पर ऑपोजिशन का भी अपना व्यू हो सकता है, वो भी अपनी राय तो दे सकते हैं।
सबकी जिम्मेदारी है।
जब सर्वदलीय बैठक बुलाई है तो राय तो देने के लिए बुलाई है। गौरव भाटिया, 10 सेकंड में इसका भी जवाब दे दीजिए।
नहीं, राय राय देने के लिए ही 21 दलीय बैठक बुलाई गई थी। 21 दल वहां पे उपस्थित हैं। अमीश जी, सुझाव दीजिए, आलोचना भी करिए बंद कमरे में, लेकिन ये कह देना कि ये जो अटैक हुआ है इसके बाद राजनीतिक लाभ लिया जा रहा है, मैं समझता हूं इससे ओछी और हल्की राजनीति नहीं हो
जी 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 ए, ए, एक सेकंड, पल, मैं पल्लवी से रिएक्शन ले लेता हूं। Gaurav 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 hold on,
अमीश
सकती।
Gaurav hold on, okay okay.
जी देखिए, देखिए भाजपा को, देखिए भाजपा को जवाब देने दीजिए ना।
पल, पल, पल्लवी, क्या जो सर्वदलीय बैठक में सर्वदलीय बैठक में सजेशन देना ज्यादा बेहतर रहता है, राजनीति आप आ, क्यों करने की जरूरत है कि नरेंद्र मोदी राजनीतिकरण कर रहे हैं?
देखिए देखिए मैं आपके प्रश्न का स्पष्ट जवाब दूंगी, मुझे 10 सेकंड बस जो गौरव भाटिया ने कहा उसको रिबट करने दीजिए, शुक्रिया।
30 सेकंड है आपके पास।
देखिए गौरव भाटिया जी, भाजपा को ऑपोजिशन से कितनी नफरत है एक लोकतांत्रिक देश में रहते हुए, वो तो बहुत पहले स्पष्ट हो गया जब ये राज्य राज्य जाकर नारा देते थे कि कांग्रेस मुक्त भारत होना चाहिए, ऑपोजिशन को हटा दीजिए, तो उस पर मुझे आज, आज मैं जाना नहीं चाहती। दूसरी बात, आप मुझसे पूछ रहे हैं सर्वदलीय बैठक की, बताइए मुझे सर्वदलीय बैठक में क्या कहा गया?
ये कहा गया कि इस मुद्दे पर ये जो आज अटैक्स हो रहे हैं इस देश पर, सेना पर राजनीति नहीं होनी चाहिए।
कर रहे थे, इसकी उत्तर देंगी।
आज अमीश जी आप भी अपने स्टूडियो में ये कह रहे हैं, एक शौरवीर यहाँ बैठे हैं, ये भी यही कह रहे हैं कि राजनीति नहीं होनी चाहिए।
सर्वदलीय बैठक में आप सुझाव देने के लिए हैं या ये आप कहने के
ये सर्वदलीय
देखिए वो ये भी कह रहे
लिए है कि राजनीतिकरण हो रहा है?
बैठक में कहा गया। दूसरी बात, ये किसने बयान दिया कि आज केंद्र में कांग्रेस की सरकार नहीं है, आज तो भाजपा की सरकार है, तो पाकिस्तान को मुंह तोड़ जवाब
थोड़ा तो देश के साथ खड़ा होना सीखिए। आर्मी चीफ को सड़क का गुंडा किसने बोला? सर्जिकल स्ट्राइक की प्रूफ किसने
नहीं, देखिए
देगा।
मांगा?
ये
पॉलिटिकल विल की तो बात
सुरक्षा
राजनीति है या नहीं?
है नहीं,
अलगाववादियों की
ये बताइए
वो तो आप
वापस हुई तो
राजनीति है या नहीं?
कर्नल दानवीर की एक
शर्फुद्दीन सोज ने क्या कहा?
नहीं नहीं, आप बताइए
बात मान रही है, दूसरी बात नहीं मान रही।
सिद्धू ने कहा
राजनीति है या नहीं?
एजीबी जैनी की आपने किसी
बातचीत करो पाकिस्तान से,
आप मुझे
बात को नहीं माना।
सिद्धू को निकालिए
बताइए ये बयान राजनीतिकरण है कि नहीं?
अच्छा ए, ए अच्छा मैं निर्दोष मैं पर,
आप बताइए, अगर है, आप भी सहमति रखते हैं तो यही सर्वदलीय बैठक में कहा गया कि मोदी जी और
पर, पर देखिए एक पॉलिटिकल विल तो होती है।
राजनीतिकरण ये है कि सर्वदलीय
भाजपा इस पे राजनीति
इकहत्तर में इंदिरा गांधी
बैठक से
कर रही है।
की थी, उन्नीस
निकलने के बाद
हमने भी यही कहा उन्हें।
में नरेंद्र मोदी की है, उसको आप डिनाई नहीं कर सकते।
आपने ये नहीं कहा कि हम देश के साथ खड़े हैं, आपने केवल सरकार की आलोचना करी क्योंकि आप नरेंद्र मोदी जी से घृणा करती है और इसीलिए आप देश से दूर होती चली गई।
एक देखिए इंदिरा गांधी को इंदिरा गांधी को दुर्गा क्या दुर्गा कहा गया, एक सेकंड, इंदिरा गांधी को दुर्गा कहा गया, कांग्रेस ने उसका खूब बखान करा, करा नहीं करा। आज अगर मंगल के दिन नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी ने नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी की सरकार ने एक फैसला लिया तो कहीं ना कहीं करे तो फिर पॉलिटिकल पॉलिटिकल माइलेज पॉलिटिकल माइलेज लेने का ये दिन नहीं है, मैं बार बार बोल रहा हूं ना, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोर करने का दिन है।
मैं, मैं जवाब दे रही हूँ, मैं जवाब देती हूँ उसका पॉलिटिकल, मैं जवाब दे रही हूँ। नहीं नहीं, मैं जवाब दे रही हूँ, सुनिए सुनिए सुनिए, मैं जवाब दे रही हूँ इसका।
निर्दोष त्यागी को निर्दोष त्यागी को आखिरी
से
अगर
दौर में आने दीजिए,
इनका कद छोटा हो जाएगा
प्रधानमंत्री
निर्दोष त्यागी को आने दीजिए।
ना।
एक second madam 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 अनुभव का अनुभव का सम्मान करिए।
नहीं, मैं आपके सवाल का जवाब तीस सेकंड, तीस सेकंड।
निर्दोष त्यागी, निर्दोष त्यागी बोलिए, अब अपनी बात को कहिए। पॉलिटिकल विल कितनी इंपॉर्टेंट होती है, जंगे आपने भी लड़ी है, देखी है।
जी हाँ, देखिए देखिए डिसीजन जो होते हैं सारे वॉर के या किसी भी ऑपरेशनल एक्शन दुश्मन के खिलाफ, वो पॉलिटिकल क्लियरेंस के बाद ही होते हैं। तो पॉलिटिकल विल इम्पॉर्टेंट है। मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि इस समय कि पॉलिटिकल विल जो है उसकी।
बिल्कुल आपने सही कहा, समय फिलहाल इतना ही है। निष्कर्ष यही है कि ये आरंभ प्रचंड है और इस आरंभ प्रचंड के अंदर राजनीति को अगर आप आरंभ कर देंगे तो वो फिर आपके लिए जनता के सामने प्रचंड बहुमत नहीं कहीं से देंगे, ना इधर ना उधर, समझ जाए इधर उधर वाले दोनों। ये देश की बात है और देश की बात को डंके की चोट पर रखना जरूरी है और कुछ तथाकथित को ये मैसेज देना भी जरूरी है कि बात बहुत हुई, अब काम होना चाहिए कायदे से। ये जनता की भावना है। चलते हैं।